इस वीकेंड के सीरीज़ का ये आखिरी एपिसोड है जिसमें आपको मैं Cloverleaf Flyover की तरफ ले जाने वाला हूँ। इस वीडियो को मैं शुरू करूंगा ट्रम्पेट फ्लाईओवर के पास से, जहां से ट्रम्पेट फ्लाईओवर और Cloverleaf Flyover का जो मेन कैरिजवे है dwarka expressway का, वो डीमर्ज हो जाता है। तो उस पॉइंट से शुरू करके मैं आपको ये जो ब्लू लाइन आप देख रहे हैं जिसमें सेक्टर 36A, global city, ये सारा लोकेशन कवर करूंगा। इसमें आपको सेक्टर 88 भी दिखा दूंगा, सेक्टर 84 भी दिखा दूंगा। यहाँ पे ट्रम्पेट फ्लाईओवर के आसपास के जो सेक्टर्स हैं और न्यू गुड़गांव, उसका भी एक ओवरव्यू दे दूंगा। और यहाँ से जो है मैं आगे बढ़ता हुआ आसपास में जो रेसिडेंशियल सोसाइटीज़ हैं, जो रेडी टू मूव इन है, अंडर कंस्ट्रक्शन है, उसके बारे में भी आपको बताऊंगा। और यहाँ से फिर मैं आपको आगे ले जाकर Cloverleaf Flyover का भी एक ओवरव्यू दे दूंगा कि रात के टाइम पे वो कैसा दिख रहा है, कैसा लग रहा है। इस वीडियो को देखने के बाद, ये वीडियो मोस्टली आप संडे को ही देख रहे होंगे, अब कल जो आने वाला कल है वो पूरे dwarka expressway के लिए बहुत ब्राइट है। Dwarka Expressway New Gurgaon के जितने भी Residents हैं उनका जो कनेक्टिविटी का इशू था, जो न्यू गुड़गांव है उनको Cloverleaf Flyover के थ्रू एसपीआर की कनेक्टिविटी मिल जाएगी। और जो dwarka expressway के दिल्ली गुड़गांव के बॉर्डर के पास वाले लोग हैं उनको दिल्ली की कनेक्टिविटी मिल जाएगी, उनको जैम में फंस कर आना जाना नहीं पड़ेगा। अब जब आप इस स्ट्रेच में कार चलाएंगे, हम सब ने काफ़ी साल से वेट किया है इस स्ट्रेच में एलिवेटेड रास्ते में कार चलाने का। आपने काफ़ी बार मुझे देखा है इन सब पे ड्राइव करते हुए, बट जब भी मैंने ड्राइव किया है विथ परमिशन किया है। अब क्योंकि ये फ्लाईओवर जो है वो पब्लिक के लिए ओपन हो रहा है, आप सबका मन करेगा कि आप काफ़ी स्पीड में कार चलाओ। मेरा आप सबसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ स्पीड लिमिट्स को फॉलो कीजिएगा। बहुत अच्छा लगेगा कि अगर आप स्पीड लिमिट को फॉलो करते हुए, सारे रूल रेगुलेशन फॉलो करते हुए कार चलाएंगे। ओवर स्पीडिंग मत कीजिएगा। मैं बिल्कुल भी नहीं ऐसा चाहूँगा कि यहाँ पे किसी का एक्सीडेंट हो ओवर स्पीडिंग की वजह से या कुछ और रीजंस की वजह से। प्लीज़ आप सब सारे ट्रैफिक रूल्स को फॉलो कीजिएगा। और रास्ता बहुत खूबसूरत है, मन बिल्कुल करेगा ओवर स्पीड करने का, गाड़ी चलाने का, बट प्लीज़ मत चलाइएगा। और जैसा कि मैंने आपको बताया था कि जो हमारा Whatsapp ग्रुप है जिसमें 6000 से भी ज़्यादा लोगों ने ज्वाइन कर लिया है, आप चाहें तो उस Whatsapp ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। कमेंट सेक्शन में मैं इसका लिंक डाल दूंगा और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी उसका लिंक डाल दूंगा। लिंक पे क्लिक करते ही आप ज्वाइन कर सकते हैं। दो ग्रुप्स हैं, अगर आप ग्रुप वन का पार्ट ऑलरेडी हैं तो ग्रुप टू ज्वाइन करने की ज़रूरत नहीं है। ग्रुप वन कम्प्लीटली फुल हो चुका है, इसलिए मैंने ग्रुप टू को शुरू किया था। तो अगर आप ग्रुप वन के पार्ट में हैं तो आपको ग्रुप टू ज्वाइन करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि दोनों में मैं एक ही तरीके के कंटेंट भेजता हूँ। अगर आप दोनों ग्रुप ज्वाइन कर लेंगे तो आपको एक ही कंटेंट दो बार आएगा। तो नीचे मैं लिंक डाल दूंगा, आप ज़रूर से ज्वाइन कर लीजिएगा। आपका जो नंबर है इस ग्रुप में वो किसी और को नहीं दिखेगा, तो आपके पास कोई भी अनवांटेड कॉल या अनवांटेड मैसेजेस किसी दूसरे की तरफ से कभी भी नहीं आएंगे। आप सबने मुझे मेरे रियल एस्टेट बिजनेस में पूरी तरह से सपोर्ट किया है। इस वीडियो के माध्यम से मैं उन सारे व्यूअर्स, सब्सक्राइबर्स का, यहाँ के Residents का, यहाँ के इन्वेस्टर्स का, मेरे वेल विशर्स का, सारे चैनल पार्टनर्स का जो मेरे साथ जुड़े हुए हैं और जो अब तक नहीं जुड़े हैं, उन सबको thank you कहना चाहूँगा।
कि उन्होंने मेरे काम करने के तरीके पे, मेरी काबिलियत पे और मेरे मार्केट रिसर्च पे पूरा भरोसा जताया है और मुझे अपने सपनों का घर चुनने के लिए या फिर कमर्शियल प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट करने के लिए माध्यम बनाया है। मेरी हमेशा से ये कोशिश रहती है कि वैसी सारी जानकारी जो मैं सोशल मीडिया पे या पब्लिकली नहीं बोल पाता हूँ कई बार, वैसी सारी जानकारी मैं उन होम बायर्स या इन्वेस्टर्स के साथ शेयर करता हूँ जो मुझसे मिलने पर्सनली मेरे ऑफिस आते हैं। ये कुछ ऐसी जानकारी है जो आपको किसी भी गलत प्रोजेक्ट में, चाहे वो रेसिडेंशियल हो या कमर्शियल, निवेश करने से बचाएगा। क्योंकि अब मैं भी रियल स्टेट रिसर्च, ट्रांजैक्शन और कंसल्टेंसी में हूँ। ठीक इसी तरीके से जैसे आपने मुझे बहुत सारे रेफरेंसेस दिए हैं और मैं आपकी उम्मीदों पे खरा उतरा हूँ, ठीक इसी तरीके से आगे भी सपोर्ट करते रहिएगा। मैं फ्यूचर में भी आपकी सारी उम्मीदों पे खरा ही उतरूंगा। इस पूरे एरिया का मुझे चप्पा चप्पा पता है। यहाँ के जितने भी कमर्शियल और रेसिडेंशियल प्रोजेक्ट्स हैं, मुझे उनके इन एंड आउट पता है। उनके एक एक पॉजिटिव, उनके सारे नेगेटिव्स भी मुझे पता है, जो आपको कोई और नहीं बताएगा। अगर आप भी यहाँ इन्वेस्ट करने का सोच रहे हैं या घर लेना चाहते हैं तो आप भी मुझे मेरे ऑफिस आकर मिल सकते हैं। नीचे मेरा डायरेक्ट नंबर दिया हुआ है। मैं और मेरी पूरी टीम आपको एक इन्फॉर्म्ड डिसीजन लेने में सपोर्ट करेंगे। कुछ भी खरीदने से पहले मुझसे मिलिएगा ज़रूर। मैं आपको किसी भी गलत प्रोजेक्ट में निवेश करने से बचा सकता हूँ। मुझे बहुत सारे रियल स्टेट के लोग भी मिलते हैं जो कि अच्छे और साफ नीयत के साथ काम करना चाहते हैं, लेकिन उन्हें सही प्लेटफॉर्म नहीं मिल पा रहा है। मेरे मन में उन अच्छे काम करने वालों के लिए रिस्पेक्ट है। जो रियल स्टेट को लॉन्ग टर्म विजन के साथ अपना करियर बनाना चाहते हैं, उनके लिए मेरे पास एक राइट प्लेटफॉर्म है। आप आइए और मुझसे मिलिए। आइए वीडियो देखते हैं।
अब देखिए, इससे पहले वाला जो वीडियो था उसमें मैंने आपको पूरा ट्रम्पेट फ्लाईओवर का वर्चुअल टूर दिया था। अब यहाँ से मैं आपको क्लोवरलीफ फ्लाईओवर की तरफ लेकर चलूँगा। आगे बढ़ने से पहले एक ऊपर से आप व्यू देख लीजिए। यहाँ पे अगर मैं जूम करूँ तो ये जो आपको पोर्शन दिख रहा है ना, यहाँ पे देखिए लेफ्ट हैंड साइड में, यहाँ से मैं आपको आगे लेकर चलूँगा जहाँ क्लोवरलीफ फ्लाईओवर है। यहाँ से अगर मैं दिल्ली की तरफ मोड़ूँ, ये देखिए, अगर यहाँ से आप लेफ्ट हैंड साइड वाले लेन से स्ट्रेट जाएंगे तो यहाँ से लगभग 15 मिनट्स में आप दिल्ली गुड़गांव के बॉर्डर में होंगे। इस तरफ जो आपको सेक्टर दिख रहा है, ये सेक्टर 88 है यहाँ पर। और यहाँ पे जो ये पूरा अंधेरा सा आपको दिख रहा है, ये पूरा जो अंधेरा सा दिख रहा है, ये यहाँ पे ग्लोबल सिटी होगा। आने वाले कुछ सालों में ये वाला जो पूरा एरिया है वो चमक उठेगा। अब इस पॉइंट से हम जो है यहाँ से ट्रम्पेट फ्लाईओवर के नीचे से क्लोवरलीफ फ्लाईओवर की तरफ जाएंगे।
ड्रोन को मैं नीचे ही रखूँगा सो that रात भी काफ़ी है तो मुझे भी दिखते रहना चाहिए और साथ में आपको भी वो फील आना चाहिए कि आप इस रोड पर ड्राइव कर रहे हैं। इस वीडियो के बाद ये आखिरी वीडियो होगा ऐसा जहाँ पे आपको ट्रम्पेट फ्लाईओवर या Dwarka Expressway इतना खाली खाली दिखेगा। अब यहाँ पे जो भी इसके बाद वीडियोस बनेंगे उसमें हमेशा ही आपको कोई ना कोई ट्रैफिक का मूवमेंट दिखेगा और हैवी ट्रैफिक का मूवमेंट दिखेगा। इतना खाली आपको अब कभी नहीं दिखने वाला। अब यहाँ पे अगर आप देखें तो जो आगे डिवाइडर आ रहा है, यहाँ पे रास्ता डीमर्ज हो रहा है। एक रास्ता आपको ट्रम्पेट फ्लाईओवर की तरफ ले जा रहा है और एक रास्ता अगर आप डायरेक्शन बोर्ड में देखेंगे तो आपको सोना की तरफ ले जा रहा है, यानी क्लोवर लीफ की तरफ हम जा रहे हैं यहाँ से। तो मैं इसी लेन को पकड़ के चलूँगा आगे। यहाँ पे देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है, ये पूरा ट्राई कलर से ऑलरेडी सजा हुआ है। हमारे पीएम आने वाले हैं इसको इनाग्रेट करने के लिए। तो जब आप ये वीडियो देखेंगे तो उसके अगले दिन ही जो है आप मान कर चलिए कि ये जो रास्ता है पूरा इनाग्रेट होने वाला है हमारे पीएम के द्वारा। अब यहाँ पे आप देखिए नीचे ये फ्लाईओवर है और उसके ऊपर ट्रम्पेट फ्लाईओवर है। अब यहाँ से मैं आपको और आगे लेकर चलूँगा। अगर आप Cloverleaf Flyover की तरफ से आ रहे हैं तो राइट हैंड साइड में जो आपको पूरा लेन दिख रहा है, चार लेन, आप वहाँ से आपकी मूवमेंट होगी। ऊपर वाले फ्लाईओवर में यानी ट्रम्पेट फ्लाईओवर में और नीचे वाले में, दोनों में ही ट्राई कलर के यहाँ पे लाइट्स लगाए हुए हैं। राइट हैंड साइड में एक्सट्रीम एंड पे आप देखिएगा आपको एक मॉल दिख रहा होगा, वो एलान मिरेकल मॉल है, सेक्टर 84 में वो। देखिए यहाँ पे आपको स्टील ब्रिज दिखना शुरू हो गया। स्टील ब्रिज और ये जो सरफेस रोड देख रहे हैं इसकी जो हाइट क्लियरेंस है वो 3.5 मीटर की है। ये देखिए, अब मैं स्टील ब्रिज के नीचे से क्रॉस करूंगा। ये कितना खूबसूरत लगेगा जब आप यहाँ पे ड्राइव करके जा रहे होंगे और बिल्कुल इसी तरीके का कुछ नज़ारा होगा। ये देखिए यहाँ पे भी अब स्टील ब्रिज को मैं क्रॉस कर चुका हूँ। अब यहाँ से मैं स्ट्रेट चलूँगा। एक बार बीच में यहाँ पे कार रोक कर मैं आपको इस तरफ से भी जो स्टील ब्रिज का एंगल है वो दिखा दूंगा। थोड़ा आगे चलते हैं और उसके बाद वो चीज़ आपको दिखाऊंगा। इस समय मैं सेक्टर 84, सेक्टर 88 और सेक्टर 36 ए के इंटरसेक्शन को क्रॉस कर चुका हूँ। यहाँ फ्लाईओवर है, राइट हैंड साइड में अगर आप देखेंगे तो ट्रम्पेट फ्लाईओवर भी आपको नज़र आएगा। मैं यहाँ पे ड्रोन को थोड़ा सा ऊपर ले जाऊँगा।
ये देखिए नीचे सरफेस रोड है। इस सरफेस रोड में आपको अंडरपास वाला ऑप्शन भी दिख रहा है यहाँ पर। अगर आप न्यू गुड़गांव की तरफ से आ रहे हैं तो ये जो ट्रैफिक मूवमेंट है ये न्यू गुड़गांव की तरफ से है, तो सरफेस रोड से आप बाहर आते हैं। अंडरपास से आप बाहर आएंगे तो सरफेस रोड में आ जाएंगे और ऊपर एलिवेटेड रास्ता है। इसी तरीके से अगर आप Cloverleaf Flyover की तरफ से आ रहे हैं और ये जैसे ये गाड़ी जा रही है यहाँ पे देखिए, तो यहाँ पे भी ऑप्शन है कि आप अंडरपास के अंदर चले जाइए या ये राउंड अबाउट लेके आप न्यू गुड़गांव की तरफ भी जा सकते हैं। ये जो इंटरसेक्शन आप देख रहे हैं जिसमें पूरा ग्रीन कलर का आपको ग्रास लगा हुआ दिख रहा है, यहाँ पे और भी हॉर्टिकल्चर के काम होने हैं। ये राउंड अबाउट बहुत ही खूबसूरत होना है। अब यहाँ से ये जो आप सामने देख रहे हैं रास्ता, ये ट्रम्पेट फ्लाईओवर वाला रास्ता है। मैं यहाँ पे ड्रोन को इधर मोड़ता हूँ पहले, ये देखिए ये कितना खूबसूरत लग रहा है ट्रम्पेट फ्लाईओवर। और हम बिल्कुल इस एंड से आ रहे हैं। यहाँ पे अगर स्क्रीन के बीच में मैं आपको दिखाऊं तो ये जो पॉइंट आपको दिख रहा है अभी, जहाँ दो हाई टेंशन टावर दिख रहे हैं, उस पॉइंट से कहीं से वहाँ पे भी नहीं, ये जो सेक्शन दिख रहा है यहाँ से ड्राइव करता हुआ मैं आपको लेकर आया हूँ। ट्रम्पेट फ्लाईओवर के नीचे से हमने क्रॉस किया है ट्रम्पेट फ्लाईओवर, और ये जो फ्लाईओवर है इन दोनों की जो हाइट का क्लियरेंस है वो 3.5 मीटर्स का है। और अगर आप ट्रम्पेट फ्लाईओवर से जाते तो यहाँ से ऐसे घूमते, जो मैंने लास्ट वीडियो में आपको दिखाया है। घूमने के बाद आप पूरा राउंड लेते, देखिए आप पूरा यहाँ से राउंड लेते हैं। राउंड लेने के बाद वापस से आप ट्रम्पेट फ्लाईओवर के नीचे से ही क्रॉस करके आईएमटी मानेसर की तरफ जा सकते थे मल्टी यूटिलिटी कॉरिडोर लेकर। नीचे सरफेस रोड कई दिनों से खुला हुआ है पब्लिक के लिए। अब यहाँ पे मैं ड्रोन को नीचे लेकर आऊँगा और यहाँ से हम Cloverleaf Flyover की तरफ चलेंगे। हम सेक्टर 36A में एंटर ऑलरेडी कर चुके हैं। देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है। अब यहाँ से मैं आपको आगे लेकर चलता हूँ। ये देखिए, जैसा कि मैंने आपको बताया कि इतना खाली आपको अब ज़िंदगी में कभी नहीं दिखने वाला है Dwarka Expressway. बहुत ही हैवी ट्रैफिक एक्सपेक्टेड है इसमें। ये एलिवेटेड रास्ता है तो आपको जो किलोमीटर वाला स्टोन है वो यहाँ पे आपको दिखेगा। अगर आप, मैं आपको जूम करता हूँ कि आप इसमें पढ़ भी पाएँ। देखिए यहाँ पे लिखा है कि खिड़की धौला जो है यहाँ से तीन किलोमीटर है और सेक्टर 36A ज़ीरो किलोमीटर है, मतलब हम ऑलरेडी सेक्टर 36A में हैं। सामने जो ये आपको हाई राइज बिल्डिंग दिख रही है ये क्रिसुमी वाटरफॉल रेसिडेंसीज है। यहाँ का जो स्पीड लिमिट होगा वो 100 किलोमीटर्स पर आवर होगा कार के लिए। यहाँ पे टू व्हीलर्स और थ्री व्हीलर्स बिल्कुल भी अलाउड नहीं होंगे, उनका चालान कट जाएगा अगर वो इस फ्लाईओवर का यूज़ करेंगे तो। यहाँ पे जो ट्रक्स हैं या जो बड़े वाले ट्रॉली होंगे, ट्रक्स होंगे या बसेज होंगे, उन सब के लिए स्पीड लिमिट जो है वो 80 किलोमीटर्स पर आवर की है। दोनों तरफ यहाँ पे ड्रेन्स ये सब बन चुके हैं ऑलरेडी, और मैंने जैसा आपको पहले ही बताया था हर ऑल्टरनेट स्ट्रीट लाइट को यहाँ पे सजाया गया है ट्राई कलर के लाइट से। बीच में ये जो ग्रीन वाला पोर्शन देख रहे हैं डिवाइडर के ऊपर, उसमें अगर आप देखेंगे तो वो लाइट कटर्स दिए हुए हैं, यानी ब्लाइंड्स दिए हुए हैं कि एक दूसरे की जो हाई बीम की रोशनी है या लो बीम की रोशनी है वो हम तक, हम गाड़ी चलाते हुए हमें डिस्टर्ब ना करे। ये देखिए यहाँ पे अगर डायरेक्शन बोर्ड आप देखेंगे तो आगे जाकर अगर आप लेफ्ट लेते हैं, एग्जिट लेते हैं, तो आप एन एच एट में यहाँ से भी जा सकते हैं, बट हम यहाँ से सीधा जाएंगे और स्ट्रेट जाएंगे तो यही रास्ता आपको फ्यूचर में फरीदाबाद के साथ भी जोड़ देगा। ऑलरेडी जुड़ा हुआ है बट एक और ऑल्टरनेट रास्ता बन जाएगा फरीदाबाद के लिए भी। यहाँ पे अगर आप देखें तो हॉर्टिकल्चर का काम ऑलरेडी हो गया था। जब हॉर्टिकल्चर का काम शुरू हुआ था तो मैंने आपको उस वक्त बताया था। देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है ये। एक बार यहाँ से मैं ड्रोन को ऊपर ले जाके आपको दिखा देता हूँ कि जो ट्रम्पेट फ्लाई वाला सेक्शन है वो, वो कैसा लग रहा है यहाँ से। यहाँ से अगर आगे जाएंगे तो Cloverleaf Flyover आ जाएगा। ये जो आपको हाई राइज बिल्डिंग दिख रही है ये ए वी एल थर्टी सिक्स है, अफोर्डेबल हाउसिंग का प्रोजेक्ट है ये, ऑलरेडी रेडी टू मूव इन है और ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट ऑक्यूपेंसी है यहाँ पे। यहाँ अगर आप देखें तो ये क्रिसुमी वाटरफॉल रेसिडेंसी है, ये देखिए, और इसका ये क्लब हाउस देखिए, बहुत ही प्यारा क्लब हाउस है इसका। मैं जूम करके आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे भी काफ़ी सारे अट्रैक्टिव ऑफर्स हैं। हाँ, रीसेल में भी कुछ ऑप्शंस है, फ्रेश में भी कुछ ऑप्शंस है। अगर आपको इंटरेस्ट है तो स्क्रीन में नंबर दिया हुआ है मेरा, आप चाहें तो मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। ये देखिए ट्रम्पेट फ्लाईओवर का व्यू यहाँ से, और थोड़ा ऊपर ले जाता हूँ यहाँ पे कि आपको क्लियर व्यू दिखे ट्रम्पेट फ्लाईओवर का। देखिए इस तरफ ट्रम्पेट फ्लाईओवर है, जूम भी कर देता हूँ। ये देखिए, ये ट्रम्पेट फ्लाईओवर है, ये स्टील ब्रिज वाला फ्लाईओवर आपको दिख रहा है राइट साइड में, लेफ्ट साइड में आपको ट्रम्पेट फ्लाईओवर दिख रहा है। इसी रास्ते से हम ड्राइव करते हुए आए हैं। ये जो पूरा पीछे वाला पोर्शन आप देख रहे हैं जहाँ पे बहुत सारी लाइट्स टिमटिमा रही हैं। खैर अब रात हो गया है, ग्यारह बज रहे हैं, तो हर घर के तो लाइट्स नहीं जले होंगे, बट मैक्सिमम घर के फिर भी आप देख सकते हैं लाइट्स वाइट्स जले हुए हैं। ये देखिए ये सारा का सारा न्यू गुड़गांव है। अब वापस से हम Cloverleaf Flyover की तरफ फेस करने लगे हैं। अब यहाँ से हम Cloverleaf Flyover की तरफ चलेंगे। इतना खूबसूरत Cloverleaf Flyover आपने आज से पहले कभी नहीं देखा होगा, जो मैं आपको दिखाने वाला हूँ। ये हिस्ट्री है, ये बस रिकॉर्ड कर ले रहा हूँ आपके, मेरे लिए, हम सबकी मेमोरी के लिए, क्योंकि Dwarka Expressway फंक्शनल हो जाएगा तो फिर ये सब कुछ आपको दिखेगा नहीं। यहाँ पे आप जो डायरेक्शन बोर्ड देख रहे हैं, यहाँ पे एग्जिट पॉइंट है। अगर आप फ्लाईओवर पे चढ़ जाते हैं पटौदी रोड इंटरसेक्शन के पास, जहाँ पे गुड़गांव रेवाड़ी पटौदी नेशनल हाईवे है, वहाँ पे जो अंडरपास है वहाँ से अगर आप चढ़ जाते हैं मेन कैरेजवे पे, तो उसके बाद एग्ज़िट आप यहीं पे कर पाएंगे इस पोर्शन में। तो यहीं से एग्ज़िट करने के बाद आप आगे सरफेस रोड लेकर, जो dwarka expressway का सर्विस रोड है, सरफेस रोड, उसको लेकर आप एन एच फोर्टी एट की तरफ जा सकते हैं या क्लोवरलीफ फ्लाईओवर की तरफ भी जा सकते हैं। हम फिलहाल इस रास्ते से क्लोवरलीफ फ्लाईओवर की तरफ चलेंगे, बिल्कुल स्ट्रेट जाएंगे हम। आप देख सकते हैं लेफ्ट में जो सर्विस रोड है और राइट में यहाँ पे जो सर्विस रोड है, दोनों को ही नॉर्मल ट्रैफिक के लिए ओपन कर दिया गया है, लेकिन जो मेन कैरेजवे है इसमें पब्लिक की एंट्री अभी बंद है। तो विदाउट परमिशन प्लीज़ यहाँ पे मत आइएगा। मैं जब भी यहाँ पे ड्राइव कर रहा हूँ, जो कुछ भी रिकॉर्ड कर रहा हूँ विथ परमिशन कर रहा हूँ। आप प्लीज़ ये कोशिश मत कीजिएगा विदाउट परमिशन। देखिए सारा हॉर्टिकल्चर का काम बीच में हुआ पड़ा है। धीरे धीरे करके ये जो पेड़ है ये काफ़ी बड़े हो जाएंगे और जब बड़े होंगे तो देखने में और खूबसूरत लगेगा। ये जो पूरा सेक्शन है इसको अगर एल एन टी के लैंग्वेज में मैं बोलूँ तो वो इसे ग्रीन फील्ड बोलते हैं इस सेक्शन को। और अगर आप पुराने वीडियोस देखेंगे, मेरे चार साल पाँच साल पुराने वीडियोस देखेंगे तो उसमें आपको दिखेगा कि ये जो सेक्शन है, जो सरफेस रोड आपको दिख रहा है, यहाँ पे चालीस पचास फीट बड़े बड़े गड्ढे हुआ करते थे। इतने बड़े गड्ढे कि चार पांच बिल्डिंग या एक आध जो प्रोजेक्ट है तीस चालीस एकड़ का, वो उस गड्ढे में समा जाए और वहाँ पे पानी जमा हुआ करता है। लेकिन अब dwarka expressway में सारे गड्ढों को भर दिया गया। अब यहाँ पे अगर आप देखें तो आपको दूसरा एक डायरेक्शन बोर्ड दिखेगा जिसमें लिखा है कि आगे जाकर अगर आप लेफ्ट लेते हैं तो राजीव चौक की तरफ जा सकते हैं। अगर आपको जयपुर की तरफ जाना है तो आप सीधा जाएंगे, उसके बाद क्लोवरलीफ फ्लाईओवर लेने के बाद लूप लेंगे और लूप से आप एन एच फोर्टी एट में जाकर जयपुर की तरफ जा सकते हैं। और स्ट्रेट अगर आप जाएंगे तो सोहना की तरफ जा सकते हैं। जो जयपुर है यहाँ से वो 235 किलोमीटर्स है, जो सोहना है यहाँ से वो 26 किलोमीटर है। दोनों का ही बस स्टैंड है, उसका डिस्टेंस बता रहा हूँ इस लोकेशन से जो आपने बोर्ड में पढ़ा होगा। अब यहाँ पे आप देखिए, आपको एक जेसीबी भी दिखेगी यहाँ पे काम करते हुए। ये देखिए, यहाँ पे रास्ता जो है ना वो ब्लैक टॉप होगा दोबारा से, तो इसके लिए ये लेयर करेक्शन हो रहा है, तो उसका काम यहाँ पे चल रहा है। अब यहाँ अगर आप देखें तो जो लेफ़्ट वाला सर्विस रोड है और जो ये वाला रास्ता है, ये दोनों आपस में कनेक्ट हो जाएगा, मर्ज हो जाएगा ट्रैफिक यहाँ पर। और ट्रैफिक मर्ज होने के बाद यहाँ से जब आप आगे जाएंगे तो आगे जाते हैं तो लेफ्ट हैंड साइड अगर आप लेते हैं तो आप राजीव चौक की तरफ चले जाएंगे। देखिए आपको डायरेक्शन बोर्ड में ये सारा कुछ नज़र आ रहा होगा। सीधा जाएंगे तो आप सोहना की तरफ चले जाएंगे। सीधा ही आपको जाना है अगर आप जयपुर की तरफ जाना चाहते हैं, बट जैसे आप क्लोवरलीफ फ्लाईओवर पे पहुंचेंगे आपको लूप लेकर वापस जयपुर की तरफ टर्न लेना पड़ेगा और यहीं से आप दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे की तरफ भी जा सकते हैं। मैं बिल्कुल एक्सट्रीम एंड वाला जो लेन है ना वो लेकर चलूँगा।
सो दैट ट्रैफिक मूवमेंट में भी कोई परेशानी ना हो यहाँ पे, क्योंकि ट्रैफिक चलता हुआ है। अब यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो लेफ्ट हैंड साइड में आपको ऐसा कोई भी लाइट्स वाइट्स ये सब नहीं दिखेगा। और यहाँ सामने अगर आप देखें तो आपको हाई टेंशन वायर्स भी लटके हुए नजर आएंगे, बट ये हाई टेंशन जो वायर्स हैं इनको ऑलरेडी ऊपर उठा दिया गया था, इनके हाइट को इंक्रीज़ कर दिया गया था, तो ऐसे कोई घबराने वाली बात नहीं है यहाँ पर। ये हाई टेंशन वायर्स को जब मैं क्रॉस करूँगा तो यहाँ से फिर से एक जो स्पीड वार्निंग बोर्ड है वो आ जाएगा, जिसमें पीले कलर का आपको दिख रहा होगा आगे, और उसमें दिख रहा होगा कि 80 किलोमीटर पर आवर का स्पीड है बस और ट्रक के लिए, और कार के लिए 100 किलोमीटर पर आवर का स्पीड है, और लिखा है कि राइट से ही ओवरटेक करें, अन्यथा ओवरटेक ना करें। यहाँ पे स्पीड वाले कैमरास भी होंगे, तो अगर आपको अपना चालान नहीं कटवाना है तो प्लीज़ एक स्पीड लिमिट में ही चलाइएगा, जो स्पीड लिमिट प्रिस्क्राइब्ड है उस पर ही गाड़ी चलाइएगा। ये देखिए इस तरीके से आप जाएंगे। यहाँ पे भी ट्राई कलर से सारा कुछ कलर किया हुआ है। और ये जो सामने आप डायरेक्शन बोर्ड देख रहे हैं इसमें स्पीड कैमरास भी लगे हुए होंगे। जो पोर्शंस छूटे हुए हैं ना उसमें स्पीड कैमराज होंगे। यहाँ से अगर आप लेफ्ट लेते हैं तो आप राजीव चौक की तरफ चले जाएंगे। यहाँ से अगर आप स्ट्रेट जाते हैं तो फरीदाबाद का जो बस स्टैंड है यहाँ से 44 किलोमीटर्स है। यहाँ से अगर आप जयपुर की तरफ जाना चाहते हैं Cloverleaf फ्लाईओवर से आपको यू टर्न जैसा लेना होगा, तो उस लूप से आप जब जाएंगे तो आप Cloverleaf फ्लाईओवर की तरफ चले जाएंगे। अब क्योंकि Dwarka Expressway फंक्शनल होने वाला है तो जो रावण रूपी Kherki Daula टोल है उसका जल्दी ही गुड बाय हो जाना चाहिए। अब यहाँ से आपको आगे लेकर चलता हूँ। अब यहाँ पे मैं मेन Cloverleaf फ्लाईओवर के ऊपर हूँ और यहाँ पे ड्रोन को मैं ऊपर लेकर चलता हूँ कि आपको एक व्यू दिखा सकूँ कि कैसा व्यू है। ये Cloverleaf फ्लाईओवर, और इसमें मैं अगर आपको दिखाऊं तो सारे लूप्स हैं। पहले मैं ऊपर ले जाकर ड्रोन से आपको चारों लूप्स दिखा देता हूँ। जैसे आप Cloverleaf फ्लाईओवर को क्रॉस करेंगे, ये वाला जो आपको लूप दिख रहा है यहाँ पर, इस लूप से आप जयपुर की तरफ जा सकते हैं। अगर आप दिल्ली इमेजिन कीजिए कि आप हीरो होंडा चौक की तरफ से आ रहे हैं और आपको मेरे अपोजिट वाले लेन में आना है, तो ये जो आपको लूप दिख रहा है यहाँ पर, इसमें लाइट अभी ऑन नहीं है, इस लूप से आप ऊपर चढ़ सकते हैं। देखिए जैसे ये लूप से ये ट्रैफिक है ना, ये देखिए ये लूप ओपन है ट्रैफिक के लिए, और यहाँ पे लोग देखिए यहाँ से ट्रैवल कर रहे हैं। यहाँ पे ये सेकंड लूप हो गया ये वाला, ये नीचे की तरफ अगर आप देखें तो ये तीसरा लूप, लूप का भी लाइट अभी ऑफ है। यहाँ पे देखेंगे तो इस लूप में लाइट्स ऑन है। ये देखिए ये जितने भी आपको लूप दिख रहे हैं इसमें फ्यूचर में जो रैपिड रेल है उसके स्टेशंस में एंट्री और एग्जिट के पॉइंट्स होंगे, जितने भी लूप्स आपको दिख रहे हैं यहाँ पे। यहाँ से अगर आप स्ट्रेट आगे जाते हैं तो गोल्फ कोर्स रोड की तरफ चले जाएंगे, गोल्फ कोर्स एक्सटेंशन रोड की तरफ चले जाएंगे। ये जो आपको सेक्टर दिख रहा है ये सेक्टर 74A है, और यहाँ राइट हैंड साइड में जो आपको सेक्टर दिख रहा है ये सेक्टर 75A है। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो इस हिस्से से अगर आप स्ट्रेट जाएंगे तो आप दिल्ली की तरफ जा सकते हैं एन एच 48 को लेकर।
देखिए यहाँ से एन एच फोर्टी एट को लेकर आप वापस से जो शिव मूर्ति वाला सेक्शन है Dwarka Expressway के पैकेज वन का, यहाँ से भी आप आगे जाएंगे तो उस तरफ जा सकते हैं। और यहाँ से अगर मैं दूसरे तरफ टर्न करूँ, इस तरफ टर्न करूँ, तो यहाँ से अगर आप स्ट्रेट आगे जाएंगे तो देखिए वहाँ पे आपको रावण रूपी जो Kherki Daula टोल है वो भी दिख जाएगा। और यहीं से आप जयपुर की तरफ भी जा सकते हैं या मानेसर की तरफ जा सकते हैं, भिवाड़ी, रेवाड़ी, ये सब सेक्शंस भी आप यहाँ से जा सकते हैं। ये जैसा मैंने आपको बताया था, ये सेक्टर 75A है और ये वाला जो सेक्शन आप देख रहे हैं ये सेक्टर 74A है। यहाँ से इस पोर्शन से इस जगह से आप आगे भी जा सकते हैं, आगे जाएंगे तो SPR आ जाएगा। और यहीं से अगर आप और आगे जाएंगे तो जहाँ पे वाटिका चौक है, जहाँ पे अंडरपास है, उसके ऊपर सरफेस पे लेकर फ्लाईओवर से आपको जोड़ेगा एक ट्रम्पेट फ्लाईओवर। आप नीचे अगर देखेंगे तो काफ़ी स्पीड में जो है वो गाड़ियाँ जा रही हैं, जो हैवी व्हीकल्स है, जो ट्रक है, डंपर्स हैं, काफ़ी तेज़ी से यहाँ से जा रहे हैं। ये देखिए, ये मेन कैरिजवे है ट्रम्पेट फ्लाईओवर का। सबसे नीचे जो है वो एन एच फोर्टी एट है और ये जो गाड़ी जा रही है ये Cloverleaf फ्लाईओवर का, Dwarka Expressway का मेन कैरिजवे है। यहाँ पे अगर आपको मैं जूम करके दिखाऊं तो आप काउंट कीजिए कितने लेन्स हैं इसमें, एक दो तीन चार पाँच छः सात, दोनों तरफ का अगर मैं मिला दूंगा तो 14 लेन्स हैं टोटल यहाँ पे। और ये एक ऐसा Cloverleaf फ्लाईओवर है जिसमें आप किसी भी डायरेक्शन से जाकर किसी भी डायरेक्शन में मूव हो सकते हैं। जैसे ये वाला लूप लेंगे, ये लूप अगर आप लेते हैं तो इससे इस लूप में आप घूमेंगे और घूमने के बाद आप यहाँ से इसी फ्लाईओवर के नीचे से जयपुर की तरफ जा सकते हैं। ये देखिए, अब तक न्यू गुड़गांव के जो Residents हैं ना, उनको इसका पूरा आइडिया हो गया होगा कि कैसे क्या चीज़ है यहाँ पे।
मुझे उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल में पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि वीडियो आपको कैसा लगा। और जैसा कि मैं हमेशा कहता हूँ, जब तक जोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। जय हिंद, जय भारत।